आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Working Capital क्या है और यह कैसे काम करता है। आसान भाषा में समझें Working Capital की परिभाषा। वो राशि जो हमें रोजमर्रा में business को चलाने में मदद करती है, उसे Working Capital कहते हैं। आसान भाषा में कहें तो business को सही तरीके से बिना किसी रुकावट लगातार चलाने के लिए जिस पूंजी की आवश्यकता होती है, उसे Working Capital कहा जाता है। जैसे दुकान या ऑफिस का किराया, बिजली का बिल, स्टाफ या कर्मचारियों का वेतन, माल खरीदने या उसे बनाने के लिए लगने वाला खर्च आदि। बिजनेस टर्म्स में समझें तो कंपनी के करंट असेट के कुल योग से current liabilities को घटाने पे आने वाली संख्या को Working Capital कहते हैं। यहां पर करंट असेट का मतलब है कैश, बैंक बैलेंस, ग्राहकों से प्राप्त होने वाली बकाया राशि, बिकने से बचे हुए माल का स्टॉक और तैयार माल। current liabilities का मतलब है सप्लायर और अन्य लोगों को दी जाने वाली बकाया राशि, लोन आदि। Working capital operating cycle. यहां हम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का एग्जाम्पल लेकर Working Capital के बारे में समझने की कोशिश करेंगे, जिससे इसके बारे में आसानी से समझा जा सके। Number one, purchase raw material, time duration thirty days. अगर आप किसी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के अंदर हैं तो सबसे पहले आपको रॉ मटेरियल परचेज करना पड़ता है। रॉ मटेरियल खरीदने और स्टोर करने में तीस दिन लग जाते हैं। Number two, production process, time duration ten days. फिर आप अपने प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो वर्किंग प्रोग्रेस का समय दस दिन लग जाता है। Number three, finished goods, time duration twenty days. Products पूरी तरह से तैयार होने में बीस दिन लगते हैं, यानी कि दस दिन वर्किंग स्ट्रक्चर बनाने और काम की रफ्तार पकड़ने में लगते हैं। बाकी के बीस दिन प्रोडक्ट्स रेडी होने में लगते हैं। Total thirty days production process and finished goods में लगते हैं। इसके बाद प्रोडक्ट सेल के लिए वेयर हाउस में जाता है, यानी कि सेल के लिए जाता है। Number four, debtors cash, time duration thirty days. Sale होने के लिए प्रोडक्ट्स मार्केट में उतर चुका होता है। फिर आपके सेलर, रिटेलर्स तीस दिन के बाद आपका पैसा आपको देते हैं। तो ये टोटल कैश टू कैश की साइकिल करीब नब्बे दिन की बन जाती है, जिसमें आपको तीस दिन में सामान खरीदना है, डिमांड के अकॉर्डिंग स्टोर करना है, फिर तीस दिन में प्रोडक्शन का काम शुरू करके फिनिश्ड करना है, फिर तीस दिन में प्रोडक्ट्स को मार्केट में उतार कर सेल करना है और मार्केट से पैसा उठाना है। इस नब्बे दिन की साइकिल को पूरा करने के बाद ही आपको आपका फंसा हुआ पूरा पैसा मिलता है। तो इस नब्बे दिन की साइकिल को ही Working Capital कहा जाता है।
OkCredit. आपके business का सच्चा साथी।